हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है apna Study Lecture यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों एक बार फिर हाजिर हम आपके साथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर, यानी फ्रेंड्स इस वीडियो में जो बात करने वाले हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, यह है एक ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं अलग-अलग हैं। तो इसका क्षेत्रफल निकालना है, साथ ही साथ इसको दो बराबर भागों में भी बांटना है। तो फ्रेंड्स इसको कैसे बांटेंगे, यदि आप इसको जानना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर बने रहिएगा, तभी आपको ये सारी जानकारी मिल पाएगी। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ताकि मैं जो भी खेत संबंधित, क्षेत्रफल संबंधित, यानी बीघा बिस्वा धूर, या आप कह सकते हैं hectare को बीघे में किस प्रकार कन्वर्ट करें, या विभिन्न प्रकार के क्षेत्रफल जो होते हैं भिन्न भिन्न खेतों के, वर्गाकार, आयताकार, त्रिभुजाकार, समलंब चतुर्भुज के आकार का, वृत्ताकार, त्रिभुज के दो बराबर तीन बराबर भागों में बांटना है, तो ये सब जानकारी आपको तभी मिलेगी जब आप बेल आइकन को प्रेस किए रहोगे। तो इसी प्रकार से आप वीडियो मिलता रहेगा, आप बेल आइकन को प्रेस करिए और जाके PLAYLIST चेक करिएगा, वहाँ से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। जो भिन्न भिन्न स्टेट, जैसा कि आप जानते हैं हर स्टेट के लिए डाटा अलग अलग होता है, जो लोकल वैल्यू होती है बीघा बिस्वा धूर, कंचवांसी, बिस्वांसी, साथ साथ आप कह सकते हो मारला, सिरसई, यानी जो पंजाब स्टेट में चलती हैं। तो ये सब जानकारी आप तभी मिलेगी जब आप चैनल को सब्सक्राइब किए रहोगे और बेल आइकन को प्रेस किए रहोगे। तो मैं वीडियो अपलोड करूंगा, सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो क्या कह रहे हो भाई लोग, कर लेना है वीडियो को लाइक और दोस्तों तक करना है शेयर और चैनल को करना है सब्सक्राइब, ठीक है। तो चलिए आज हम वीडियो में जो बात करने वाले हैं आपको डिटेल में बताते हैं। सबसे पहले देखिए, जो आपका ये चतुर्भुज टाइप का खेत दिख रहा है, जिसके क्षेत्रफल की अगर हम बात करने वाले हैं, तो इसकी चारों भुजाएं क्या हैं, चारों भुजाएं इसकी बराबर नहीं हैं। तो इसका अगर आपको क्षेत्रफल निकालना है तो सिंपली आपको करना क्या होगा, जैसा कि इधर 11 फुट है, इधर आपका 4 फुट है, ये है आपका 22 फुट, ये है आपका 38 फुट। तो इसका क्षेत्रफल सबसे पहले आपको निकालिए। ये आपका एक समलंब चतुर्भुज के आकार का टाइप का खेत है, यानी समलंब चतुर्भुज की एक कंडीशन यही होती है कि दो भुजाएं क्या होनी चाहिए, इसकी समांतर होनी चाहिए, उसकी एक लंबवत ऊंचाई होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि दो भुजाएं समांतर हैं, जो 11 है और ये 4 फुट की हैं, ये समांतर है क्योंकि यहाँ पे आपका 90 के एंगल बनाएगी लंबवत दूरी से, लंबवत ऊंचाई से, ठीक है। तो समलंब चतुर्भुज का एरिया बराबर आपका हमेशा यही होता है कि आप इसको क्या करिए, समांतर भुजाओं का योग, यानी समांतर यानी 11 4 को जोड़ लेना है, समांतर भुजाओं का योग 11 4 ये हो जाएगा। अब बटे आपको इसको 2 कर देना है, इंटू करना है गुणा में, और आपको करना है लंबवत ऊंचाई यानी 38 लिखी है, इसको आप क्या कर दीजिए, गुणा कर दीजिए। इसको आप काटिए 2 से, ये जाएगा 19 बार, यानी ये हो जाएगा आपका 19 और ये हो जाएगा 11 4 15। तो ये 15 को और आप इसको क्या कर दीजिए, 19 का गुणा कर दीजिए, तो ये आपका क्षेत्रफल निकल के आएगा, ठीक है। यानी क्षेत्रफल जो आएगा कितना आएगा, 200, इसका मान जो आके निकल के आएगा ये सिंपली आप देखेंगे तो दो सौ पचासी आएगा, ठीक है, दो सौ पचासी इसको गुणा करेंगे तो दो सौ पचासी आपका मान निकल के आ जाएगा। अब देखिए इसको आप एक विधि और है जिसको आप निकाल सकते हो। हम यहाँ पे जो विधि बताने वाले हैं उसके पहले मैं आपको थोड़ा सा जानकारी दे दें। देखिए यहाँ पे आप अगर देखें तो ये आपका खेत जो है इसको आप दो बराबर भागों में बांट सकते हो इस प्रकार, यानी जब चार फुट इधर है तो चार फुट इधर भी कर सकते हो आप, तो एक समांतर भुजा निकल के आएगी अड़तीस के सामने वाली, ये वाली भुजा है और बराबर भी होगी। तो अब इसका क्षेत्रफल आप निकाल लीजिए और इधर का क्षेत्रफल निकाल लीजिए, तो दोनों का अलग अलग क्षेत्रफल निकालेंगे और क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, दो से भाग कर देंगे तो दो बराबर भागों में बढ़ जाएगा। लेकिन कंडीशन एक दिक्कत आपको कहाँ पे आने वाली है कि जब देखिए ये आपका उन्नीस हो जाएगा, यानी इधर का वैल्यू उन्नीस फीट हो जाएगी, इधर भी आपका उन्नीस फीट हो जाएगा। अब देखिए ये जो त्रिभुज बनना है इसका जब क्षेत्रफल आप निकालेंगे, इसको दो बराबर भागों में बांटेंगे तो यहाँ त्रिभुज की तरफ जो है ना ये वाला भाग है, ये आपका मान यहाँ से लेके, यानी अगर देखिएगा यहाँ से लेके यहाँ तक की लंबाई आपको कुछ ज़्यादा लेनी पड़ेगी, इधर आपका कम रहेगा। तो आप देखिए इधर आपका कम रहेगा, यानी ये आप तिरछा बनाना पड़ेगा आपको, खेत मेड़ जो बनाएंगे आप तिरछा रह जाएगा, यानी इनका हिस्सा जो रहेगा फर्स्ट वाले भाई के सामने हो जाएगा ये वाला भाग। तो कोई भाई ऐसा नहीं चाहेगा, वो चाहेगा कि हम बराबर बराबर अपने सामने की तरफ बराबर लें। तो बराबर तभी मिलेगा जब आप एक विधि औसत का विधि, औसत के थ्रू आप इसका निकालेंगे क्षेत्रफल और तब बांटेंगे, तब बराबर आएगा। लेकिन औसत में थोड़ा सा क्या होता है, डाटा में डिफरेंस हो सकता है, क्योंकि एवरेज क्या होता है, एवरेज वही होता है मध्य मान, बीच का मान। तो बीच का मान दोनों में से निकालेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा डाटा डिफरेंस आएगा। लेकिन बहुत से फ्रेंड्स कमेंट करते हैं कि आपने गलत बताया है, रॉन्ग बताया है, गलत है, वो हल्ला कर मारते हैं। तो हल्ला नहीं करना है, एवरेज में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, ये हो सकता है, लेकिन माइनर डिफरेंस रहेगा। उसका एरिया आप जो कि अगर आप एक्यूरेट करते तो थोड़ी सी लंबाई इधर उधर आप कर सकते हो एरिया के अनुसार, जो एरिया निकल के आएगा उसके अनुसार आप थोड़ा सा लंबाई ये वाला आप बदल सकते हो, ठीक है। तो सिंपली इसको देखते हैं कि किस प्रकार से आप एवरेज के माध्यम से हम बताने वाले हैं, जैसा कि इस विधि में आपको जानकारी हो जाएगी आसानी से। तो देखिए फ्रेंड्स, सिंपली अगर देखें तो ये आपका दो सौ पचासी आया है, इसको आप दो से भाग कर दीजिए, कितने से, दो सौ, दो, दो से भाग करेंगे तो, तो एक सौ बयालीस दशमलव पाँच निकल के आएगा। यानी ये यहाँ से देखिए इस प्रकार का तिरछा थोड़ी सी लंबाई निकलेगी तभी बराबर होगा। ये 200 कितना हो जाएगा, ये 100 कितना हो जाएगा, एक सौ बयालीस दशमलव पाँच हो जाएगा। इधर भी आपका एक सौ बयालीस दशमलव यानी एक सौ बयालीस दशमलव पाँच ये निकल के आएगा। अब देखिए औसत आपको निकालना है, ये वाली भुजा की लंबाई आपको निकालना है तो कैसे निकालोगे इसको देखो, इसकी भुजा की लंबाई आपको निकालना है तो कैसे निकलेगा। तो सिंपली आपको करना क्या है, ये ग्यारह है आपका समांतर भुजा, ये है आपका चार, तो इसको ग्यारह में से चार माइनस कर दीजिए। ग्यारह में से जब आप चार माइनस करेंगे तो निकल के आएगा कितना, सात निकल के आएगा।
अब ये सात को क्या करना है, दो से भाग कर देना है। जो मैं कर रहा हूँ यही आपको करना है अगर आप खुद का क्षेत्रफल निकालना चाहते हो तो। तो इसको काटोगे तो दो से काटोगे तो ये कितना आएगा, तीन दशमलव पाँच आएगा, यही आएगा। अब ये जो तीन दशमलव पाँच आया हुआ है इसको क्या कर दीजिए आप, ये चार से आप क्या कर दीजिए, जोड़ दीजिए। तो ये तीन दशमलव पाँच और चार जोड़ेंगे तो ये निकल के आएगा सात दशमलव पाँच, यानी ये वाली लंबाई कितनी आ गई, सात दशमलव पाँच का एवरेज औसत निकल के आ गई। अब एक समान ये चतुर्भुज है, यहाँ पे देखिए ये अब इसकी लंबाई देख लीजिए, सिंपली ये बाईस हो जाएगा आपका, मैंने आधा आधा कर दिया यहाँ पे, ठीक है, ये इधर बाईस इधर बाईस, टोटल चौवालीस है, तो बाईस बाईस कर सकते हो आधा आधा, ठीक है। अब क्या करना है, इसकी लंबाई आप मान लीजिए, क्या मान लीजिए, इसकी लंबाई आप मान लीजिए ए, इधर मान लीजिए यहाँ तक ए, इधर मान लीजिए बी, ठीक, ये मान लीजिए, क्योंकि यहाँ पे औसत के ही थ्रू निकल पाएगा, क्योंकि इसमें एक कोई एक पैटर्न नहीं बन रहा है। एक पैटर्न बनता तो उस अनुसार फार्मूला लगा सकते थे, लेकिन यहाँ पे नहीं बन रहा है तो इसका मतलब औसत ही लगाना पड़ेगा आपको। तो ये है आपका बाईस, इसको है ए, इन दोनों भुजाओं को जोड़ना है, आधा कर देना है, और इस वाले भुजा को जोड़ना है, इसको जोड़ना है और आधा कर देना है। गुणा करेंगे तो क्षेत्रफल आपको पता है एक सौ बयालीस दशमलव पाँच, तो ये वाली ए की वैल्यू आपको निकल के आ जाएगी। देखिए क्या करना है, यानी बाईस प्लस करना है आपको ए बटे आपको दो कर देना है, इंटू करना है कितना, चार है इधर, देखिएगा यहाँ पे कितना है, चार फुट है, इधर सात दशमलव पाँच आया है, तो ये देख लीजिए सा प्लस करना है सात दशमलव पाँच बटे दो, अब ये क्षेत्रफल निकल जाएगा, क्योंकि चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणित चौड़ाई बराबर एरिया होता है। तो लंबाई आपका ये यहाँ से निकलेगा औसत और यहाँ से निकलेगा आपका चौड़ाई का, और जो कि बराबर हो जाएगा इसका मान, देखिए किसके मान बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका एक सौ बयालीस दशमलव पाँच। तो फ्रेंड्स सात चार ग्यारह यानी ग्यारह दशमलव ये हो जाएगा पाँच, अब बटे दो दूना चार हो जाएगा, और यहाँ पे गुणा में हो जाएगा बाईस प्लस ए, ये समझ गए होंगे। अब इसको आप काट दीजिए, दो से चार से काटेंगे तो ये दो दशमलव कितना निकल के आएगा, दो दशमलव सत्तासी निकल के आएगा, कैलकुलेटर से निकालेंगे तो। ये दो दशमलव सैंतालीस का मतलब ये आपका क्षेत्रफल है, इसको दो दशमलव सैंतालीस से क्या कर दिए, सत्तासी से भाग कर दीजिएगा, ठीक है। तो भाग करेंगे तो इसका मान जो निकल के आएगा कि एवरेज लंबाई जो आपने निकाली इसको भाग करेंगे तो यहाँ पे मान जो निकल के आएगा ये आएगा आपका उनचास दशमलव कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका छप्पन, ठीक है। अब ये आपकी लंबाई है कितना निकला है कितना, उनचास दशमलव छप्पन टोटल, तो इधर आपका कितना है बाईस प्लस ए है और इधर निकला है आपका उनचास दशमलव छप्पन। अब क्या करना है, बाईस इधर माइनस कर देंगे तो ए की वैल्यू निकल के आएगी, यानी ये आ जाएगी कितना निकल के आएगी, माइनस करिए बाईस का, तो बाईस जैसे माइनस करेंगे तो ये आएगा सत्ताईस दशमलव छप्पन, ठीक है। ये आपका ए की वैल्यू निकल के आएगी, ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक, अब ये क्या है, औसत ही लंबाई है। इसको आप कहोगे कि एक्यूरेट, एक्यूरेट थोड़ा सा डाटा इधर उधर हो जाएगा, अब पॉइंट में हो जाएगा, ठीक है, फीट ज़ीरो पॉइंट फाइव फीट इधर इधर हो सकता है। बट आप जब क्षेत्रफल आपको पता चल गया है तो ये लंबाई आपको बढ़ा भी सकते हो और घटा भी सकते हो, ठीक है, एरिया बराबर करने के लिए। तो ये आप सोच लीजिएगा ऐसे, ठीक है, कर सकते हैं। तो ये लंबाई आपको सत्ताईस दशमलव छप्पन निकल के आएगी। अब टोटल अड़तीस है, ठीक है, टोटल अड़तीस है तो इसमें से आप माइनस कर सकते हो तो ये निकल के आएगी। लेकिन यहाँ पे आप इसको निकालिएगा फार्मूले के थ्रू तो क्या निकल के आएगा, तो फार्मूले के थ्रू आपका कितना है बाईस, अब प्लस आपने क्या माना है उधर बी माना है, बटे आपको दो करना है और इंटू करना है कितना, देखिए यहाँ पे कितना मान आया है आपका, ये है आपका ग्यारह फुट और ये है आपका सात दशमलव पाँच फुट। तो इसको जोड़िए और आधा करिए, ठीक है, तो जोड़ेंगे और आधा करेंगे तो यहाँ भी कर सकते हैं, यानी सात दशमलव पाँच प्लस ग्यारह बटे दो बराबर आपका कितना है एक सौ बयालीस दशमलव पाँच, जो कि एरिया के बराबर आया है। तो सात चार ग्यारह यानी ग्यारह सात ये हो जाएगा अठारह दशमलव पाँच। तो ये अठारह दशमलव पाँच में आपको चार से भाग कर दीजिए। जैसे आप चार से भाग करोगे कितना मान निकल के आएगा, आप भाग करिएगा तो ये मान निकल के आएगा आपका चार दशमलव चार दशमलव कितना निकलेगा, चार दशमलव छः दो, ये चार दशमलव छः। तो सिंपली आपको क्या करना है, एक सौ बयालीस में आपको भाग कर देना है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा यह आ जाएगा बाईस प्लस बी बराबर एक सौ बयालीस दशमलव पाँच बटे में आपको भाग कर देना है चार दशमलव छः दो से। तो इसको आप भाग करेंगे तो ये मान निकल के कितना आएगा, ये मान निकल के आएगा तीस दशमलव इक्यासी। काटिएगा आप तो कितना आएगा, ये तीस दशमलव इक्यासी कर सकते हो या आप चौरासी तक भी कर सकते हो दशमलव के बाद वैल्यू, ठीक है। ये कितना आएगा, ये आएगा आपका बाईस प्लस बी का मान। अब आपको निकालना किसका है, बी का मान। तो सिंपली आपको क्या करना है, तीस दशमलव एट फोर में आपको क्या करना है, बाईस आप घटा दीजिए, ठीक है। जैसे बाईस आप घटाएंगे तो ये काम कितना निकल के आएगा, यह आएगा आपका चौरासी दशमलव में इधर कितना आएगा आठ, आठ दशमलव चौरासी फुट आएगा। किसमें आएगा, फुट में आएगा ये मान। अब देखिए यहाँ पे आप अगर इसको माइनस करोगे, यहाँ पे आप कह सकते हो कि गलत है, लेकिन गलत मत मानिएगा क्योंकि औसत में थोड़ी सी लंबाई हमने आपको बता रखा है पहले से कम हो सकती है, क्योंकि अड़तीस में आप जब सत्ताईस घटाएंगे तो उसका मान कुछ और आएगा, ठीक है, सत्ताईस दशमलव छप्पन। लेकिन यहाँ पे कितना आ रहा है, आठ दशमलव आठ चार आ रहा है, थोड़ा सा वैल्यू कम आएगी ये वाली, लेकिन इसको एवरेज मानना है आपको, औसत मानना है, तो ये आप आसानी से निकाल सकते हैं इसका क्षेत्रफल। अब सिंपली आपको क्षेत्रफल जब चेक भी करना है तो चेक कर सकते हो, कैसे कर सकते हो, जैसा कि आपकी लंबाई देखिए किस प्रकार की है, इस प्रकार का खेत है आपका, निकल के आया है लंबाई।
ठीक है, यहाँ से लंबाई ये ऐसे निकल के जाएगी, ऐसे तिरछी आएगी, क्योंकि ये सत्ताईस दशमलव पाँच छः है, इधर आपका कितना है आठ दशमलव आठ चार है। तो यहाँ टोटल कितना है उनतीस अड़तीस है, तो ये लंबाई तिरछी आएगी। अब ये वाला क्षेत्रफल ये वाला क्षेत्रफल बराबर आएगा। यहाँ से औसत लंबाई आपको यहाँ पर बाईस थी, इधर भी बाईस था। अब इधर कितना है आठ दशमलव आठ, इधर कितना है ग्यारह है, इधर आपका चार है। तो औसत इसका निकालिएगा एक सौ बयालीस के बराबर आपका आना चाहिए दशमलव पाँच में, चूँकि क्षेत्रफल एक का। तो इसका औसत इसका औसत लीजिए, इसका और इसका इसका सात दशमलव पाँच आया है, दोनों का औसत का क्षेत्रफल जब निकालेंगे तो एक सौ बयालीस दशमलव पाँच आना चाहिए। तो अगर नहीं आ रहा है एक सौ बयालीस दशमलव पाँच तो थोड़ी सी लंबाई आपको क्या करनी है, इधर बढ़ा देनी है। तो वो अपने डाटा के अनुसार निकाल लीजिएगा। इस प्रकार से अपने खेतों का क्षेत्रफल भी निकाल पाएंगे, आसानी से सारी कुछ जानकारी आपको मिल जाएगी। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों तक शेयर करना है। वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।